StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to study IQ। मैं प्राची आप लोगों का Environment and Ecology के इस वीकली क्लास में बेहद स्वागत करती हूँ। आइए बिना किसी देरी के देखते हैं कि आज हम कौन-कौन से टॉपिक्स पर डिस्कशन करने वाले हैं। हमारा पहला टॉपिक होगा राइनो टास्क फोर्स। तो बिहार गवर्नमेंट के द्वारा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में राइनो टास्क फोर्स को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। एक कमेटी को दो साल पहले जो है स्टैब्लिश किया गया था, उसी की रिपोर्ट के बेस पर यह डिसीजन लिया गया है। इस न्यूज को डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ ही वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जानेंगे। दूसरा हमारा टॉपिक है climate change impact increase in Asia. तो अभी एक रिपोर्ट आई है जिसमें ये बताया गया है कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से एशिया के ऊपर खासकर जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। और साथ में रिपोर्ट में बहुत ही स्पेसिफिकली ये मेंशन किया गया है कि इन एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स की वजह से ना सिर्फ जो है इकोनॉमिक लॉस हो रहा है, ह्यूमन कैपिटल लॉस हो रहा है, बल्कि बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज भी हो रहा है। तो ये भी देखेंगे कि कौन से वो कंट्रीज हैं जिन पे इनका ज़्यादा असर देखने के लिए मिल रहा है। इसमें जो डाटा है ना सिर्फ वो आपको प्रीलिम्स में हेल्प करेगा, बल्कि जब आप अपने मेंस में किसी रिलेवेंट क्वेश्चन में इन डाटा को कोट करेंगे तो आपका बहुत अच्छा एक आंसर निकल कर यहाँ पर सामने आएगा। दूसरा जो हमारा टॉपिक है, three quarter of children in South Asia face extreme heat. तो यूनाइटेड नेशन की तरफ से ग्लोबल वार्मिंग को लेकर लगातार कुछ ना कुछ स्टेटमेंट कही जाती है। इससे पहले यूनाइटेड नेशन के चीफ ने कहा था कि ग्लोबल वार्मिंग का जो फेज है वो ओवर हो चुका है और अब हम ग्लोबल बॉइलिंग के फेज में जो है एंट्री ले चुके हैं। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था, आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब यूनाइटेड नेशन की तरफ से वार्न किया गया है कि देखिए जो ग्लोबल लेवल पर हमारे चिल्ड्रंस हैं वो उस बढ़ते हुए टेम्परेचर को लेकर मोर वल्नरेबल हैं, लेकिन खासकर जो एशिया है अगर वहाँ की बात करें, स्पेसिफिकली अगर हम साउथ एशिया की बात करें तो यहाँ के जो हमारे चाइल्ड हैं उनको ज़्यादा ससेप्टेबिलिटी है। तो इसको हम देखेंगे, इसको एज अ कीज स्टडी आप अपनी मीन्स आंसर राइटिंग में भी यूज कर सकते हो। देन हमारा फोर्थ टॉपिक है SAFAR, system for air quality and weather forecasting and research. तो ये थोड़ा सा न्यूज़ में था दिल्ली पॉल्यूशन को लेकर, हालांकि इससे पहले भी हमने डिस्कस किया था कि दिल्ली के अंदर जो पॉल्यूशन था उसमें हमें थोड़ा सा सुधार देखने के लिए मिला है, राइट। हमने एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में पढ़ा था, तो आज सफर के बारे में देखेंगे, ठीक है। एंड देन लास्ट हमारा टॉपिक होगा क्लाउडेड लेपर्ड। तो दरअसल, अ, दो आप कह सकते हैं साइंटिस्ट हैं, उनकी तरफ से ये देखा गया कि जो क्लाउडेड लेपर्ड है वो फॉरेस्ट में एक मिस्टीरियस सा गेम खेलते हैं। उन्होंने ये देखा कि जिस तरह से ह्यूमंस का एक हाइड एंड सीक का गेम होता है, कुछ सिमिलर काइंड ऑफ गेम जो है फॉरेस्ट में क्लाउडेड लेपर्ड के द्वारा भी प्ले किया जा रहा है। हिंदू में एक आर्टिकल आया था, दैट्स वाई ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको हम डिस्कस करेंगे।
तो आइए शुरुआत करते हैं क्लास का। लेकिन आज आपके लिए मेरे पास एक क्वेश्चन है और जो कि थोड़ा सा हटके है, इसको सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा। इस क्वेश्चन की प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मेरे द्वारा मेरे टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दी जाएगी, वहाँ से आप इसका आंसर विद एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। बट फर्स्ट इसको खुद से सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, आपको एक्चुअली तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला जो स्टेटमेंट है वो ये कहता है कि जो भारत है वो वर्ल्ड के अंदर सेकंड फिश प्रोड्यूसिंग स्टेट के नाम पर आता है, यानी कि India is the second largest fish producing country in the world. Okay, दूसरा स्टेटमेंट बताता है, this is a fact actually, दूसरा बताता है India ranks third in aquaculture production globally. तो यहाँ पे भी अगेन एक फैक्ट आपसे पूछ लिया गया है कि एक्वाकल्चर में भारत का रैंक तीसरा है या नहीं है। एंड देन क्वेश्चन पूछा है द ग्लोबल थर्टी बाय थर्टी जो इनिशिएटिव है focus exclusively on effective restoration and conservation of marine and coastal ecosystem by 2030। तो अगर आपने इनिशिएटिव थर्टी बाय थर्टी जो कि मैं तीन चार बार आपको काफ़ी अच्छे से कवर करा चुकी हूँ, इसको अच्छे से पढ़ा है तो ये वाला स्टेटमेंट तो आप बहुत ही आराम से एलिमिनेट कर लेंगे। देन आपको बताना है कि कितनी स्टेटमेंट आपके जो है करेक्ट है, राइट है। तो इस क्वेश्चन को प्लीज सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा, आपको थोड़ा सा इंडिया के बारे में भी जानकारी इससे जानने के लिए मिलेगी। अब हम क्लास में आगे बढ़े और वन बाय वन अपने टॉपिक्स को डिस्कस करें। मैं आपके साथ एक बेहद इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त यानी कि हमारा इंडिपेंडेंस डे हम सेलिब्रेट करने के पूरे उत्साह में हैं, तो studyiq भी उस उत्साह में आपके साथ है। देखिए, हम चाहते हैं कि आपकी जो यूपीएससी की प्रिपरेशन है वो एकदम सही दिशा में हो, और हमने प्रॉपर एनालिसिस के बाद ये देखा है कि स्टूडेंट्स को जो क्लासेस है वो लाइव मिलनी चाहिए, स्टूडेंट्स का अपने फैकल्टी के साथ एक इंटरेक्शन होना चाहिए। अदरवाइज स्टूडेंट्स बस आते हैं, एक जो है पढ़ते हैं देन चले जाते हैं, इससे बात नहीं बनेगी जब तक कि आप एक लाइव इंटरेक्शन में शामिल नहीं होंगे। इसके अलावा हमने ये भी देखा कि एक मेंटोरशिप की बच्चे को बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि क्या करना है, कितना करना है, कहाँ से पढ़ना है, ये सारे क्वेश्चंस तो क्लास में एड्रेस हो जाते हैं, बट इसके अलावा हर स्टूडेंट के अपने कुछ ऐसे डाउट्स होते हैं, अपने कुछ ऐसे पजल्स होते हैं जिनको वो अकेले नहीं सुलझा पाता है। इसके लिए गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी है। और जब आप एक प्रोग्राम ज्वाइन करते हो तो उस प्रोग्राम में सिर्फ क्लासेस आप नहीं करते हैं, that's the not only purpose of the classes, right. Classes तो आपका प्राइमरी है, दैट इज मैंडेटरी। उन क्लासेस के साथ आपके फैकल्टीज आपको गाइड करते हैं, आपके मेंटर्स हर पल आपके साथ रहते हैं, आपकी progress time to time check होते रहती है। एंड देन इसके अलावा आप टेस्ट सीरीज देकर बाकी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ अपना एक कंपेयर एनालिसिस भी कर सकते हैं कि आप कैसा कर रहे हैं, बाकी लोग कैसा कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि ये मेरे कुछ वीक एरियाज हैं, तब आप उन पर अपने मेंटोर्स के साथ डिस्कस करके, अपने फैकल्टीज के साथ बातचीत करके प्रॉपर काम कर सकते हो।
और इसके अलावा एक गाइडेंस में जब आप पढ़ाई करते हो तो भटकाव बहुत कम हो जाता है। फिर बार-बार अलग-अलग वीडियोस देख के मन में उथल-पुथल नहीं होती कि नया मटेरियल खरीद लो क्या, दूसरी क्लासेस देख लो क्या। एक बार मन पक्का कर लिया, प्रोग्राम ज्वाइन कर लिया, उसके बाद सिर्फ पढ़ाई करनी है। तो इसीलिए 11 अगस्त से हमारी जो है सेल स्टार्ट हुई थी। 15 अगस्त को आज़ादी का अमृत महोत्सव, ये सेल हमारी समाप्त हो जाएगी। One of the biggest sale in the year ये है। और ये इसीलिए है कि अगर देश के लिए इतना बड़ा एक उत्सव हम सेलिब्रेट कर रहे हैं तो हमें हमारे स्टूडेंट्स के लिए गिफ्ट लेकर आना चाहिए। एंड ये गिफ्ट यही है। यहाँ पर आपके जो P to I बैच हैं उन पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है। आपके जो ऑप्शनल्स हैं वो सारे मेजर ऑप्शनल जिनको टॉपर्स के द्वारा लिया जाता है, एग्जाम क्रैक किया जाता है, उस पर आपको एक बिग डिस्काउंट मिल रहा है। आपको सिर्फ इतना करना है, आप वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर कोर्स को ज्वाइन कीजिए। जब आप फीस पे करेंगे तो वहाँ पे कूपन कोड अप्लाई करने का ऑप्शन आता है, वहाँ पर आप अप्लाई कीजिएगा प्राची लाइव। सिमिलर रूप में अगर आप P two I batch, prelims to interview batch और ऑप्शनल का कॉम्बो ऑफर लेना चाहते हैं, वहाँ पर भी आपको एक बहुत बड़ा डिस्काउंट मिल जाएगा। यदि आप स्टेट पीसीएस की तैयारी भी करना चाहते हैं, आप एक पर्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करते हैं और आपको लगता है कि यूपीएससी के साथ-साथ मुझे अपने राज्य का जो एक परीक्षा है वो भी देनी चाहिए, तो हमारे यूपीएससी प्लस स्टेट पीसीएस के कॉम्बो ऑफर भी जो है आपको मिल जाएंगे। हर एक ऑफर में हमने मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट जो है वो आपको दिया है। तो फीस को लेके चिंता मत कीजिएगा और क्वालिटी को लेके तो आपको वैसे भी डाउट नहीं होगा। यूट्यूब पर हमारे फैकल्टीज इतनी जान लगाकर पढ़ा देते हैं, तो सोचिए पेड क्लासेस में किस तरह का माहौल है, किस तरह का इंटरेक्शन स्टूडेंट्स के साथ रहता होगा। मेरी बात मानिए, ये एक बहुत सही समय है। अगर अभी आप ऑप्शनल के बैच में एडमिशन ले लेते हैं तो आने वाले 3 से 4 महीने में आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो ये मान के चलिएगा कि नया साल लगने से पहले पहले जब एकदम प्रीलिम्स का एक डर पैदा हो जाता है, आपका ऑप्शनल बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा। और अगर पर्टिकुलरली ऑप्शनल की ही मैं बात करूं तो देखिए बाकी जगह कई बार हमें ये देखने के लिए मिलता है क्लासेस के लिए हम अलग पे करते हैं, टेस्ट सीरीज के लिए अलग पे करते हैं, उसमें भी आपको कॉपी एवेलुएट होके मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये एक डाउट रहता है। तो किसी भी बैच में एडमिशन लेने से पहले ना बहुत माहीन, बहुत बारीक चीज़ों को पूछना ज़रूरी होता है। जैसे अगर आप हमारे इन ऑप्शनल्स के बैचेस को ज्वाइन करते हो, विच एवर you want, आपको विद टेस्ट सीरीज ये जो ऑफर है मिल रहा है। आपकी ना सिर्फ क्लासेस होंगी पेपर 1 एंड पेपर 2 की, देन आपके टेस्ट सीरीज करके एक प्रॉपर जो है इवैल्यूएशन किया जाएगा, उसको आपके साथ डिस्कस किया जाएगा, कहाँ कितना इंप्रूवमेंट करना है, कौन से आपके जो है ऐसे पॉइंट है जो आपकी स्ट्रेंथ बन सकते हैं, उन सब पर आपको काम कराया जाएगा, क्योंकि at the end of the paper आपको लिखना है। तो अगर इस बैच के बारे में आप कुछ भी जानना चाहते हैं, मेरे टेलीग्राम चैनल UPSC with Prachi पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप मुझे पिंग कर सकते हैं। अभी कल परसों ही मेरी 3-4 स्टूडेंट से जो है बात हुई है और they are very very happy कि उनको जो है इस टाइम पर एडमिशन लेने का एक मौका मिल रहा है जब एक इतना अच्छा जो है ऑफर चल रहा है। तो this is one of the chance, बहुत ही अच्छे फैकल्टीज, बहुत ट्रस्ट वर्दी इंस्टीट्यूट के साथ पढ़ने का आपको मौका मिल रहा है।
डेफिनेटली आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगा, ये मेरा वादा है आपसे। तो अगर कुछ भी पूछना चाहते हैं टेलीग्राम चैनल पर मोस्ट वेलकम। आइए अभी चलते हैं क्लास की ओर। पहला टॉपिक राइनो टास्क फोर्स। तो अगर हम राइनोज की पॉपुलेशन के बारे में बात करें तो दुनिया की जो पॉपुलेशन है उसमें से 75% राइनो जो है इंडिया के अंदर है, राइट है। और इसमें से भी अगर बात करें तो जो 93-95% राइनो की पॉपुलेशन है वो आपकी कहाँ पे है? असम में है। और अगर असम में भी बात करें तो मेजरली कहाँ पर है? काजीरंगा नेशनल पार्क में। तो इंडिया जो है बेसिकली इस चीज़ को लेकर काफ़ी टाइम से एक डिबेट कर रहा है कि राइनो की जो बहुत बड़ी पॉपुलेशन एक ही जगह पर है, अगर कल को कोई बीमारी आ जाती है या लास्ट टाइम जब फ्लड की एक सिचुएशन वहाँ पे पैदा हो गई थी, हमें रेस्क्यू करना पड़ा था, तो वो सारी पॉपुलेशन पर एक साथ इम्पैक्ट आएगा। एंड धीरे धीरे बहुत ज़्यादा भीड़ होने की वजह से जो रिप्रोडक्शन है, जो उनका एक फ्री मूवमेंट है, वो भी यहाँ पे अफेक्ट हो रहा है। दैट मीन्स सरप्लस वाली जगह से उन जगहों पर राइनोज को रिलोकेट करने की ज़रूरत है जहाँ पर उनको एक बेहतर एनवायरनमेंट मिल सकता है। एंड इसके लिए जो हमारे अलग-अलग सेंचुरीज हैं, नेशनल पार्क है, वहाँ पे कमिटीज़ बिठाए जा रहे हैं, उनकी रिपोर्ट्स के आधार पर देखा जा रहा है क्या वहाँ का एनवायरनमेंट, क्या वहाँ का जो एक हैबिटेट है वो राइनोज के लिए सूटेबल है। इसी सेम विजन को ध्यान में रखते हुए जो बिहार गवर्नमेंट है वो भी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के अंदर एक राइनो टास्क फोर्स को जो है बेसिकली स्टैब्लिश करना चाहते हैं ताकि वहाँ पर राइनो को रीइंट्रोड्यूस किया जा सके। एंड दैट्स वाई ये न्यूज़ में था। तो देखिए हुआ क्या है, बिहार में दरअसल जो टाइगर्स की पॉपुलेशन उसमें सब्सटेंशियल इंक्रीज हुआ है, जिससे गवर्नमेंट जो है काफ़ी आप कह सकते हैं एक एंथुसियाज्म में है। तो स्टेट गवर्नमेंट कह रही है भाई अब हम क्या करेंगे, हम राइनो टास्क फोर्स को जो है स्टैब्लिश करेंगे जो मैं वो सारे मेजर्स देगी ताकि हम वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के अंदर राइनो को वापस से क्या कर सके, रीइंट्रोडक्शन उनका कर सके। अगर हम एट प्रेजेंट की बात करें तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में केवल वन राइनो है और बेसिकली जो आपका पटना जो है वहाँ पे चौदह जो है आपको राइनोज देखने के लिए मिल जाएंगे। दरअसल आज से लगभग दो साल पहले एक कमेटी जो है सेटअप की गई थी ताकि जो हैबिटेट है, जो सिक्योरिटी कंडीशंस हैं वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के, वो उनको असेस करे एंड देन राइनो के रीइंट्रोडक्शन के लिए जो है मेजर्स दे। फाइनली जो है कमेटी ने अपनी report department of environment forest and climate change को सबमिट कर दी है और अब गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया है कि now we have to establish a rhino task force. Perfect है। अब देखो अगर ये प्लान वर्कआउट करता है तो जो हमारे क्राउडेड हैबिटेट्स है, जैसा मैंने बताया असम में, वहां से जो है आ, कुछ एरियाज को आइडेंटिफाई करके राइनोस को जो री इंट्रोडक्शन किया जाएगा वो वीटीआर में किया जाएगा। और इससे क्या होगा, राइनोस के ब्रीड के लिए, उनकी पॉपुलेशन के मल्टीप्लाई होने के लिए ज़्यादा स्पेस मिल पाएगा, ठीक है। तो this is a very good plan actually. तो अगर ये सही तरीके से हो पाता है तो राइनोस के लिए काफ़ी एक अच्छा जो है ये प्लान रहेगा। परफेक्ट है। चलिए, तो this is तो about the news. Now Valmiki tiger reserve के बारे में भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो देखिए, जो वाल्मीकि सेंचुरी है जो कि वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट बिहार के अंदर है, उसका जो कोर एरिया है लगभग आप मान के चलिए nine hundred nine point eight six square kilometre का है, वो दरअसल ऑक्यूपाई किया हुआ है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के रूप में। इसको 1990 में एटीन्थ टाइगर रिजर्व के रूप में स्टैब्लिश किया गया था। और अगर टाइगर की पॉपुलेशन की डेंसिटी की हम बात करें तो ये फोर्थ नंबर पे आता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, एक्चुअली टाइगर पॉपुलेशन के इंक्रीज होने को लेकर यहाँ के द्वारा काफ़ी अच्छा एक काम करके भी दिखाया हुआ है। अभी आप डाटा देख लेना। अच्छा, एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, दो इंपॉर्टेंट रिवर है, एक है आपकी गंडक और एक आपकी मसान। ये दरअसल इस वाले एरिया से फ्लो होती है। और मैंने आपको पहले भी बताया है, जब भी किसी प्रोटेक्टेड एरिया या रिवर का एक कॉम्बिनेशन बनता हो तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। अब देखो, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व आप देखेंगे बिहार में इकलौता नेशनल पार्क है, ठीक है। और रिसेंटली इसमें 75 इंक्रीज जो है बेसिकली टाइगर नंबर्स में देखने के लिए मिला था। जैसे अगर आप देखोगे 2018 में सिर्फ 31 यहाँ पे टाइगर्स थे, 2022 में 54 हो गए हैं। तो टाइगर्स की पॉपुलेशन को लेकर काफी बेहतर जो है यहाँ पर इन्होंने काम किया है। इसके अलावा अगर देखोगे 23 टाइगर तो सिर्फ पिछले 4 सालों के अंदर ही यहाँ पर जो है इंक्रीज हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा अब देखो, जब आप किसी एक प्रोजेक्ट की सफलता को देखते हो तो फिर उससे आपको प्रेरणा मिलती है और भी काम करने की। जैसे इस वाली सफलता से उनको एक प्रेरणा मिली है राइनो रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम के लिए। सिमिलर मैनर में बिहार गवर्नमेंट क्या कह रही है कि जो कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसको भी हम जो है एक अनदर जो टाइगर बेयरिंग लैंडस्केप है, एक अनदर टाइगर रिजर्व के रूप में जो है डेवलप करेंगे। तो जो आपका ये कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसलिए ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब दोबारा न्यूज में होगा हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ी सी मैप की लोकेशन की बात कर लेते हैं। इंडिया का मैप यहाँ पे बेसिकली आपको ये बिहार देखने के लिए मिल जाएगा, राइट है। एंड then ये वाला जो एरिया आप देख पा रहे हो, ये आप देखोगे दिस इज योर एक्चुअली पूरा का पूरा Valmiki wild life sanctuary. And ये जो डार्क ग्रीन कलर है ये आपका जो है वाल्मीकि नेशनल पार्क है, ठीक है। जो डार्क ग्रीन कलर का आप देख पा रहे हो this is your Valmiki national park.
तो ये न्यूज़ थी, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। परफेक्ट है। अब देखो मैंने यहाँ पे आपको राइनो के बारे में जो एक नॉर्मल जानकारी होती है वो नहीं दी है, वो आपको पढ़नी है, या फिर जब दोबारा कभी न्यूज़ में होंगे इसको हम डिटेल से कवर कर लेंगे। हालांकि एनवायरनमेंट बुक सीरीज जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ उस बुक में हर स्पीसीज के बारे में काफ़ी डिटेल से ऑलरेडी आपको सारे टेबल्स दिए हुए हैं, तो वहां से भी आप पढ़ सकते हो। ठीक है, तो जब भी कोई नेशनल पार्क न्यूज़ में हो तो वो आपको पढ़ना है, किस स्पीसीज की वजह से न्यूज़ में था वो आपको पढ़ना है, यदि वहाँ पे कोई रिवर वगैरह है वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, इन तीन चार फैक्ट्स को तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान से आपको देखना चाहिए। परफेक्ट है, चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो यूनाइटेड नेशन की तरफ से एक स्टेटमेंट आया है कि जो साउथ एशिया के अंदर चिल्ड्रन है वो एक्सट्रीम हीट को दरअसल एक्सपीरियंस कर रहे हैं एंड दैट्स वाई उनकी जो एक वेल बीइंग है वो खतरे में है, थ्रेटन है, राइट है। तो देखिए उन्होंने कहा थ्री क्वार्टर, कितना ज़्यादा एक आंकड़ा है, थ्री क्वार्टर जो चिल्ड्रन है साउथ एशिया में वो ऑलरेडी जो हाईली, अ, एक आप कह सकते हैं लेवल पे जाके टेम्परेचर बन चुका है उसको ना सिर्फ फेस कर रहे हैं जो कि वर्ल्ड वाइड में हाईएस्ट है, है ना, क्योंकि जैसे जैसे, अ, जो क्लाइमेट चेंज है उसका इम्पैक्ट ग्रो कर रहा है तो वो वाले एरिया, वो वाले एरिया जहाँ पर आप कह सकते हैं भाई डेवलपमेंट उस लेवल पर नहीं पहुंची है, या वो वाले एरिया जहाँ पर एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स का एक ज़्यादा आपको फिनोमिना देखने के लिए मिल रहा है, वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा इम्पैक्ट हो रही है, राइट है। And South Asia is one of the reason. वहाँ पर बेसिकली वो सारे फैक्टर्स मिल जाते हैं कि क्लाइमेट चेंज का असर वहाँ ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है। एंड जो बेसिकली आपके चाइल्ड होते हैं ये ना बेसिकली आप मान के चलिएगा जो टेम्परेचर में इंक्रीमेंट होता है उसको लेकर ज़्यादा बेसिकली इनके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि चिल्ड्रन जो है बढ़ते हुए टेम्परेचर के साथ मेच्योर पर्सन की तरह जो अडेप्टेबिलिटी है उसको नहीं रखते हैं, या फिर आप ये कह लीजिए कि टेम्परेचर को बियर करने की उनकी जो एक रेंज होती है वो एक अडल्ट पर्सन की तुलना में कम होती है। तो अगर बाहर एक जितनी गर्मी है उतनी ही अगर एक मैच्योर पर्सन को, एक अडल्ट को होगी, मे बी उसकी जो बॉडी है वो कॉप अप कर ली जाएगी, बट एक चिल्ड्रन के लिए वो उसकी हेल्थ पर नेगेटिव इम्पैक्ट ज़रूर डालेगी। And this is one of the reason कि यूनाइटेड नेशन की तरफ से वार्न किया गया है। अब देखिए यहाँ पे बताया गया है कि साउथ एशिया में करीब 460 मिलियन चिल्ड्रन जो हैं एक्सपोज है हीट को लेकर। साथ में उन्होंने बताया जो अफगानिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव और पाकिस्तान है, ये वो कंट्रीज हैं जहाँ के चिल्ड्रन तो एक्सट्रीमली हाई रिस्क पर हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे, अगर हम पूरे साल में टेम्परेचर की बात करें, पूरे साल में अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर यहाँ पर वो 83 दिनों से ज़्यादा रहा था, यानी कि 365 डेज थे उसमें से 83 या उससे ज़्यादा जो है 35 डिग्री सेल्सियस रहा था, जो कि एक हाई टेम्परेचर माना जाता है। ठीक है, साथ में उन्होंने ये कहा, देखो हमारा जो वर्ल्ड है वो बॉईल कर रहा है, जैसे मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, तो ये क्लियरली दिखाता है कि साउथ एशिया के अक्रॉस जो हमारे चिल्ड्रन हैं वो हीट वेव से, हाई टेम्परेचर से, ठीक है, थ्रेटन है, उनकी वेल बीइंग जो है इसकी वजह से इम्पैक्ट होनी ही होनी है। इसके साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स देखने के लिए मिलेंगे, हेल्थ पर इम्पैक्ट देखने के लिए मिलेंगे, तो उनका एक जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, राइट है, उनका जो एक सही तरीके से विकास होना है वो नहीं हो पाएगा। एंड then फिर इन नेशंस का जो अपना एक ह्यूमन कैपिटल है वो कंपैरेटिवली वीक रहेगा। तो कोई भी देश तभी वृद्धि करेगा जब उसका जो ह्यूमन कैपिटल है वो स्वस्थ हो, स्किल्ड हो, राइट है। तो अगर वो हेल्दी भी नहीं है और फिर उस हिसाब से उनकी प्रोडक्टिविटी नहीं है, तो उस हिसाब से उनकी बेसिकली क्या है, एम्प्लॉयमेंट भी नहीं होगी। एंड then ये एक बहुत लंबा साइकिल बनता है। इसको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। आप खुद देखिए, अगर आप एक हेल्दी पर्सन हैं तो आपके लिए अपने डेली टास्क परफॉर्म करना, अपनी जॉब, अपनी पढ़ाई करना कंपैरेटिवली इजी होता है उस पर्सन में जो थोड़ा फ्रिक्वेंटली बीमार ज़्यादा रहता है, क्योंकि उनके मोस्ट ऑफ द जो प्रोडक्टिव टाइम्स है वो उस बीमारी से उबरने में निकल जाते हैं, राइट। तो ये एक बहुत ही बड़ा आप कह सकते हैं एक केस स्टडी बन सकता है, ना सिर्फ हमारे एनवायरनमेंट के लिए बल्कि इकोनॉमिक्स के लिए भी, ठीक है। इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि यूनाइटेड नेशन की तरफ से इस तरह का एक स्टेटमेंट जो है निकल कर सामने आया था। परफेक्ट है। अब एक सिमिलर टाइप का ही दूसरा आर्टिकल देखते हैं, बट यहाँ पर हम एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स के डेटा को लेकर बात करेंगे। ओके, तो साउथ एशिया में चिल्ड्रंस के ऊपर हाई टेम्परेचर का इम्पैक्ट हमने देखा। अब हम ओवरऑल एशिया पे क्लाइमेट चेंज का क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है अब उसको देखेंगे, ठीक है। तो देखिए, एक न्यू रिपोर्ट आई है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, हमारा जो विश्व मौसम विभाग है या विश्व मौसम जो हमारी संस्था है, ठीक है। तो बेसिकली उसमें ये कहा गया है कि जो एशिया है दरअसल वो वर्ल्ड का मोस्ट डिजास्टर ससेप्टेबल एरिया है, ठीक है। आप देखो डाटा दिया गया है 2022 में इक्यासी जो है बेसिकली वेदर यहाँ पे एक्सपीरियंस किए गए थे जो कि क्लाइमेट या फिर वाटर रिलेटेड डिजास्टर से लिंक थे, ठीक है। तो अगेन मैंने क्या बताया था कि भाई इतने ज्यादा दिन में से इतने ज्यादा तो क्या है गर्मी में ही चले गए, एंड then again पूरे साल में से इक्यासी वेदर क्लाइमेट और वाटर रिलेटेड डिजास्टर से लिंक थे। तो इससे पता चलता है कि जो एरिया है ये पूरा का पूरा, इस पे ज्यादा असर क्लाइमेट चेंज का देखने का मिल रहा है, ठीक है। की हाइलाइट्स की बात करते हैं, पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करेंगे। देखो पहली बात तो जो रिपोर्ट है उसने इस रीजन के लिए एक वार्निंग दी है। क्या कहा है कि देखो अगर हम मीन टेम्परेचर की बात करें एशिया की, ठीक है, 2022 में, तो ये सेकंड या थर्ड वार्मेस्ट जो है रिकॉर्ड में माना जा सकता है।
और 1991 से लेकर 2020 का जो एवरेज था उससे इसका जो टेम्परेचर था वो बेसिकली 0.72 डिग्री सेल्सियस था, ठीक है। तो इतना टेम्परेचर ज्यादा था। वहीं अगर हम फिर से मीन टेम्परेचर की बात करें तो जो 1961 से 1990 वाला एवरेज था, ठीक है, उससे कितना ज्यादा था, 1.68 डिग्री सेल्सियस अबव था। देखिए हम क्या कह रहे हैं भाई, कोशिश क्या करना है कि हमें बेसिकली जो 2 degree, okay this is not working, जो हमारी 2 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है वहीं तक जो है लिमिट रखना है, और मैक्सिमम पॉसिबल अगर हो पाए तो 1.5 डिग्री सेल्सियस के अंदर अंदर ही जो है हमें बेसिकली रखना है। लेकिन देखिए 1961 से लेके 1990 का हमने टेम्परेचर का एक एवरेज निकाला, ठीक है, एंड then हमने पाया 2022 का जो टेम्परेचर था बेसिकली मीन टेम्परेचर वो इस एवरेज से 1.68 डिग्री सेल्सियस अबव था। तो सोचिए ना, इस वाले एरिया में तो लिमिट ऑलरेडी ब्रीच होने स्टार्ट हो गए हैं, राइट। तो फिर इसका क्या रिजल्ट आया, इसका रिजल्ट आया डिजास्टर्स, राइट है। जैसे अगर आप देखोगे कि 81 जो है वेदर, क्लाइमेट और वाटर रिलेटेड डिजास्टर्स जो है एशिया में थे 2022 में, इसमें से भी 83 आपके फ्लड या स्टॉर्म रिलेटेड थे, ठीक है। करीब 5000 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है, 500 से ज्यादा, 500 मिलियन से ज्यादा लोग इससे डायरेक्टली इम्पैक्ट हुए थे। और अगर माने करीब छत्तीस, थर्टी सिक्स बिलियन जो इकोनॉमिक डैमेज है वो जो है इस वाले एरिया में हुआ है, रिपोर्ट ऐसा कहती है, ठीक है। साथ में ये भी बताया गया है रिपोर्ट में कि जो वेस्ट, जो हमारा एशिया का एरिड वाला बेसिकली हिस्सा है, ठीक है, वहाँ पे सीवियर डस्ट स्टॉर्म्स की जो फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ती जा रही है, और जो वेस्टर्न एशिया है वहाँ पे ज़्यादा जो प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है वो इन सीवियर डस्ट स्टॉर्म्स की देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि वहाँ पे सूखा एरिड जो है मौसम है, एरिड मौसम में सैंड वहाँ पे है, तो जो धूल भरे तूफान होते हैं वो जो है आपको वहाँ पे ज़्यादा देखने के लिए मिल जाएंगे। अब देखो सूखे की बात करते हैं तो बहुत सारा एरिया ऐसा है अभी भी जहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी पहले से ही कम थी, तो अगर वहाँ पे बारिश भी कम हो जाएगी तो वो हिस्सा जो है कम्प्लीटली ड्राई होता चला जाएगा, एंड जिसकी वजह से आपका जो है एग्रीकल्चर में लॉस होगा, ठीक है, वाटर के बिना तो कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो ऐसा ही कुछ देखिए चीन में देखने को मिला है 2022 में चीन में सूखे की वजह से जो है करीब 7.6, अ, जो है बिलियन यूएस डॉलर का लॉस देखने को मिला है। इसी तरह फ्लड की बात करें तो पाकिस्तान का नाम सामने आता है, हालांकि इस बार तो 2023 की बात करें तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में भी इतनी ज़्यादा बारिश हुई है। 2022 का क्योंकि डाटा रिपोर्ट में कवर किया गया था तो पाकिस्तान में जो फ्लड आई थी वहाँ पे लॉस ऑफ लाइफ उससे बहुत ज़्यादा हुआ। अ, माना जाता है कि जो अपने मानसून के ओवरऑल टाइम में पाकिस्तान को एक रेन मिलती थी, एक जो पानी मिलता था, उसका 60% पाकिस्तान को सिर्फ तीन हफ्तों में मिल गया था। तो दैट्स वाई एकदम से जो वाटर का आउटपोर हुआ था रेन के रूप में, वो वहाँ पे फ्लड का रीजन एक बना था। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है, हाँ, उनका कहना यह है कि पाकिस्तान की लगभग लगभग चौदह परसेंट पॉपुलेशन फ्लड से अफेक्ट हुई थी। आप मान रहे हो किसी कंट्री का चौदह परसेंट हिस्सा बाढ़ से प्रभावित था, इनके कितने बड़े पैमाने पे वो बाढ़ आई होगी, राइट। देन आते हैं ग्लेशियर्स मेल्टिंग। तो देखो हिमालयन जो रीजन है वहाँ के बारे में बहुत सारे रिपोर्ट आ चुकी है कि वहाँ के जो ग्लेशियर्स है वो काफ़ी तेज़ी से मेल्ट हो रहे हैं। ना सिर्फ तेज़ी से मेल्ट हो रहे हैं बल्कि मेल्ट होने का जो रेट है वो एक्सेलरेट होता जा रहा है, ठीक है। तो पिछले चालीस सालों में जो ग्लेशियर्स का एक आइस का मास था वो काफ़ी हद तक जो है कम हुआ है, ठीक है। दो हज़ार बाईस क्योंकि ज़्यादा गर्म था, ज़्यादा ड्राई रहा था, तो मोस्ट ऑफ द ग्लेशियर्स का मास यहाँ पे और तेज़ी से जो है कम हुआ है। जैसे अगर आप बात करेंगे कि जो ईस्टर्न तियान शाह वाला एरिया है, ठीक है, वहाँ के जो ग्लेशियर्स थे उन्होंने तो नेगेटिव मास बैलेंस दिखाया, इतना जो है आइस का डिपोजिशन नहीं हुआ जितना जो है वहाँ पे मेल्ट हो गया है, ठीक है। अगर हम उसको कंपेयर करते हैं नाइनटीन फिफ्टी नाइन से एक मेजरमेंट जब हमने शुरू की थी तब से लेकर, तो आप समझ रहे हो कि ग्लेशियर्स का मेल्ट होना इज एक्चुअली a very severe problem, right. इसके बाद आती है ओशन वार्मिंग। तो अगर पूरा प्लेनेट गर्म हो रहा है तो ओशंस भी गर्म हो रहे हैं, एंड ओशन गर्म होते हैं तो मैंने आपको बताया था कि ओशन एसिडिफिकेशन की प्रॉब्लम आती है, वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन डिसॉल्व रहता है वो कम होने लगता है और हमारा जो मरीन इकोसिस्टम है उस पर इसका एक असर देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप देखोगे नाइनटीन एटी टू के बाद से, ठीक है, आप देखोगे ये जो रीजन है ये ओवरऑल जो है ओशन वार्मिंग का एक ट्रेंड दिखा रहा है, ठीक है। तो नाइनटीन एटी टू के बाद से एक ट्रेंड देखने को मिल रहा है इस वाले हिस्से में कि ओशंस में जो है सरफेस पर एक वार्मिंग है। जो नॉर्थ वेस्टर्न अरेबियन सी है, फिलीपीन सी है और साथ में जो बेसिकली आपके ईस्ट जापान सी है, वहाँ पे वार्मिंग का जो रेट है वो zero point five degree Celsius per decade इससे भी ज़्यादा है, ठीक है। यानी कि हर दस साल में अगर आप एक रेट देखोगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस का रेट आपको देखने को मिलेगा। और जो ग्लोबल एवरेज है ओशंस के गर्म होने का, ये उससे कहीं तेज है, उससे ज़्यादा है। एंड इन्हीं डाटा के आधार पे कहा जा रहा है कि ये जो साउदर्न एशिया वाला हिस्सा है, ये जो एशिया है ना, एशिया में जो साउदर्न एशिया है, इस पर ज़्यादा जो है एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स का इम्पैक्ट क्लाइमेट चेंज की वजह से देखने को मिल रहा है। बात करते हैं इकोनॉमिक लॉस की, तो देखो इकोनॉमिक लॉस सबसे ज़्यादा हुआ है फ्लड की वजह से। तो दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार इक्कीस के बीच में जो भी इकोनॉमिक लॉस हुआ था उससे भी एक्सीड कर गया था जो दो हज़ार बाईस का लॉस हुआ है डिजास्टर्स की वजह से, अगर हम बेसिकली फ्लड वाले डाटा को यहाँ पे कंपेयर करते हैं। सबसे ज़्यादा देखने को मिला बेसिकली पाकिस्तान में लगभग पंद्रह बिलियन यूएस डॉलर की बात कीजिए, देन चाइना में है ना, देन उसके बाद इंडिया की बारी आती है।
2022 में ड्रॉट की वजह से भी इकोनॉमिक लॉस काफ़ी ज़्यादा हुआ है। जैसे मैंने बताया था आपको कि करीब 7.6 यूएस बिलियन डॉलर जो है हमें चाइना में देखने को मिला है। और ये 2000 से लेकर 2021 का एक जो एवरेज था उससे काफ़ी ज़्यादा था, ठीक है, लगभग 200% ज़्यादा था। तो आप समझ रहे हो, हम ना सिर्फ तेजी से प्लैनेट को गर्म होने दे रहे हैं, बल्कि ये जो रेट है, है ना, ये हर तरीके से एक्सेलरेट होता जा रहा है, हर तरीके से एक्सेलरेट होता जा रहा है। इसीलिए कहा जा रहा है कि एक ब्रेकिंग पॉइंट के बाद अगर हमारा जो टेम्परेचर ये इंक्रीज हो रहा है, ये होता ही रहा, तो maybe there will be no return back, right. कोई भी वापस आने का फिर तरीका हमारे पास शायद नहीं रहेगा। सो टाइम रहते हुए हमें शायद कुछ गंभीर कदम उठाने की जरूरत है। And that's why environment as a subject बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ना सिर्फ आपके एग्जाम के लिए बल्कि एक ओवरऑल आपकी जो नॉलेज है उसके लिए भी। एंड इसीलिए ये सीरीज आपके लिए लाई गई है कि एनवायरनमेंट को स्पेसिफिकली यहाँ पे जो है कवर कर लिया जाए, ठीक है। चलिए, तो ये कवर हो गया। ये देखो जो रिपोर्ट्स के डाटा होते हैं ना, इनमें मैं आपको जो भी नंबर्स बता रही हूँ, इन नंबर्स को रटना नहीं है, ठीक है। ये घबराना नहीं, ऐसे तो बहुत सारे रिपोर्ट्स आते रहेंगे, कितना आप डाटा याद करोगे। बस एक ट्रेंड को समझने की कोशिश करो, है ना। कुछ जो आपको मोटे-मोटे उनसे ना जो डिसीजंस निकल कर आते हैं, जो लॉजिक्स समझ में आते हैं, उनको जो है समझने की कोशिश करो, उनको याद रखने की कोशिश करो। प्रीलिम्स में जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है वो ट्रेंड के बेस पर पूछते हैं। कुछ बेहद इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स अगर आप याद कर लोगे वो आपको मेंस में भी काम आएंगे, जब आप किसी बात को साबित करने के लिए कुछ लॉजिक्स, कुछ फैक्ट्स वहां पे दे रहे होंगे, ठीक है। अपने एग्जाम्पल को मोर सब्सटेंशिएट बनाते हुए आप वहां पे जो है दे सकते हो, ठीक है। तो उसको ध्यान रखना। चलो मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, SAFAR, system for air quality and weather forecasting and research. तो देखो ये जो बेसिकली सफर सिस्टम है ये किसका है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का है। इसको ध्यान रखना, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री से कंफ्यूज यहाँ पे नहीं होना है। One of the thing, UPSC में अगर मिनिस्ट्रीज को लेकर उन्होंने कभी भी क्वेश्चन पूछा है, हमेशा वैसी मिनिस्ट्री को लेकर क्वेश्चन पूछा है जहाँ पे कंफ्यूजन पैदा हो, ठीक है, जो तुरंत से समझ में आ जाए वो वो नहीं पूछते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बेसिकली इसको क्यों लेकर आया गया था, देखो नाम से पता चल रहा है एयर क्वालिटी है ना, और वेदर को फोरकास्ट करने वाला, यानी कि आने वाले टाइम पे मौसम कैसा रहेगा ये बताने वाला एक सिस्टम है। रिसर्च वगैरह यहाँ पे होती रहती है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा इसको बेसिकली शुरुआत की गई थी। देखो ये क्या होता है, जो आपके बेसिकली मेट्रोपॉलिटन सिटी है, है ना, वहां पर लोकेशन स्पेसिफिक एयर क्वालिटी का ये डाटा कुछ इस तरीके से देता है कि जो एक आम आदमी है उनको समझ में आए। तो इंफॉर्मेशन का जो स्प्रेड है वो इस तरीके से हो कि एक कॉमन पीपल को एक कॉमन नॉलेज के साथ जो है चीज़ों को समझा दिया जाए।
बैकग्राउंड की बात करते हैं तो देखो बहुत सारी ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे थे, बहुत सारे ऐसे न्यूज़ हेडलाइंस हो रहे थे कि Delhi is one of the most polluted city in the world. 2019 की बात करें तो जो एवरेज एयर क्वालिटी इंडेक्स था एक्यूआई दिल्ली में, वो 104 पहुँच गया था, जो कि पुअर कैटेगरी में होता है। तो इसीलिए बेसिकली क्या हुआ था कि बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव्स जो हैं गवर्नमेंट की तरफ से लाए जा रहे थे कि भाई पॉल्यूशन को कंट्रोल करना है, कंट्रोल करने के लिए मेजर करना भी ज़रूरी था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ था, जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस थी उन्होंने एक सिस्टम अपना काफ़ी पहले ही काफ़ी पहले ही लॉन्च कर दिया था, बट इसको जो लाइमलाइट मिली थी वो तब 2019 के आसपास जाके मिली थी, जब पॉल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा था और बहुत सारे रिपोर्ट्स में ये बात निकल के आ रही थी कि भाई दिल्ली का पॉल्यूशन दुनिया में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तब ये लाइमलाइट में, दिस इज द बैकग्राउंड. अब यहाँ पे देखो ये वर्क कैसे करता है, तो इनके ना बहुत सारे एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग जो है स्टेशंस होते हैं, अलग-अलग जगह पे वो स्टेशंस लगे रहते हैं, पूरा नेटवर्क बना रहता है। उन नेटवर्क से डाटा लेकर और साथ में जो वैरायटी ऑफ पॉल्यूटेंट्स होते हैं उन सब का डाटा लेकर जो भी स्टेशंस ने रिकॉर्ड किया है, एक एयर क्वालिटी फोरकास्ट को जनरेट किया जाता है कि आने वाले एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में किस तरह की जो है एयर रहेगी, ताकि लोग जो है एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सके कि आउटडोर एक्टिविटीज़ कितनी करनी है, इंडोर कितना करना है। अगर कोई बाहर पिकनिक पे जाने का प्लान बनाना चाहता है फॉर एग्जाम्पल, और अगर एयर क्वालिटी बहुत वर्स्ट है और उनको पहले से बता दिया जाए तो मे बी वो अपने प्लान को होल्ड कर सकते हैं, राइट। तो फैमिलीज़ के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, वुमेन्स के लिए ये कंपैरेटिवली बेटर हो जाएगा। तो ये एक विजन था। अब देखो जो इसको इंडिजीनियसली डेवलप किया गया था Indian Institute of Tropical Meteorology के द्वारा, ठीक है, और साथ में इसको ऑपरेशनलाइज किसके द्वारा जाता है, तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, हमारे भारतीय मौसम विभाग के द्वारा, ठीक है। देखो इसमें ना बहुत बड़ा एक जो एलईडी डिस्प्ले है वो लगा रहता है, जो ना सिर्फ आपको रियल टाइम एयर क्वालिटी का जो एक डाटा है वो twenty four into seven basis पे बताता रहता है, बल्कि इसमें एक कलर कोडेड सिस्टम दे दिया गया है, ठीक है। तो उस कलर कोडेड सिस्टम से आपको समझना आसान रहता है। दूसरा जो बहत्तर घंटे का एक एडवांस फोरकास्ट है वो भी यहाँ पे आपको बताया जाता है कि भाई आने वाले 72 आवर्स में किस तरह का जो है एयर क्वालिटी रहेगा। तो जब ये वेदर को मॉनिटर करते हैं ना, तो ये टेम्परेचर, रेनफॉल, ह्यूमिडिटी, विंड का कितना स्पीड है, विंड का डायरेक्शन क्या है, यूवी रेडिएशन, सोलर रेडिएशन, इन सारी चीज़ों को कंसीडर करते हैं और यू कैन से ये इन सारी चीज़ों को मॉनिटर करते हैं। कौन कौन से पॉल्यूटेंट इनके द्वारा मॉनिटर्ड किए जाते हैं, तो P M two point five and ten, ozone, carbon monoxide, nitrogen के oxide, sulphur dioxide, benzene, toluene, xylene, xylene and आपका मरकरी, ठीक है। ये कुछ आपके जो पॉल्यूटेंट्स हैं।
ये यहाँ पर मेजर किए जाते हैं। यूपीएससी ने एक बार इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिया था जहाँ पे उन्होंने कुछ पॉल्यूटेंट्स के नाम दे दिए थे एंड देन पूछा था कौन सा मेजर किया जाता है। एयर क्वालिटी जो आपका इंडेक्स है, ठीक है, जो आपको डे टू डे बेसिस के एक एयर क्वालिटी के बारे में बताता है, है ना, आर्ली बेसिस पे भी वहाँ पे आपको डाटा देखने को मिल जाएगा। तो उसमें एट पॉल्यूटेंट्स को जो है बेसिकली देखा जाता है, वो थोड़े से अलग है, तो आपको इनके बीच का एक डिफरेंस पता होना चाहिए। ए क्यू आई हम पहले कवर कर चुके हैं, इसलिए इस बार उसको यहाँ पे छोड़ रही हूँ, ठीक है। तो सफर यहाँ पे कवर हो गया। तो जैसे आज सफर पढ़ाया, पहले ए क्यू आई पढ़ाया होगा, पीडीएफ आपके पास है, है ना, टेलीग्राम पे शेयर कर दी थी, दोनों को कंपेयर करके पढ़ लोगे, रिवाइज कर लोगे, आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। चलो ओके, चलो आज पहुँच गए लास्ट के टॉपिक पे बड़े आराम से, क्लाउडेड लेपर्ड। तो दो साइंटिस्ट थे wild life institute of India के, डब्ल्यू आई आई हमने पहले भी कवर किया है, it is important actually, अब इंस्टीट्यूट बन गया है ये, इसको थोड़ा ध्यान रखना। तो देखो उन्होंने देखा कि जो वेस्टर्न असम का मानस नेशनल पार्क है एंड टाइगर रिजर्व है, वहाँ पे जो क्लाउडेड लेपर्ड है वो एक मिस्टीरियस सा गेम खेलते रहते हैं, kind of a hide seek, दबे पाँव जो है जाना ढूंढना, इस तरह का एक गेम जो है प्ले किया जा रहा था। ओके, तो गेम के बारे में तो ठीक है, इट्स इंटरेस्टिंग न्यूज़, बट हमें क्लाउडेड लेपर्ड के बारे में पता होना चाहिए। तो देखो बेसिकली एक कैट फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो हिमालय वाला हमारा एरिया है, ठीक है, वहाँ के जो फॉरेस्ट है वहाँ पे इनका एक हैबिटेट देखने के लिए आपको मिल जाएगा। साथ में जो साउथ ईस्ट एशिया और जो है साउथ चाइना, चाइना यहाँ पे मिल जाएगा। इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे, इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे। पहले ये देखो जो क्लाउडेड लेपर्ड होते हैं इनको टू स्पीसीज में कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है। पहली जो है आपकी मेनलैंड क्लाउडेड लेपर्ड होते हैं जो आपके सेंट्रल नेपाल से लेकर जो पेनिनसुलर मलेशिया है वहाँ तक फैले हुए हैं। देन आपके एक बेसिकली सुंडा क्लाउडेड लेपर्ड होते हैं जो आपको बोर्नियो सुमात्रा में देखने को मिलते हैं, नेटिव ये वहाँ के हैं। तो इन दो बेसिकली स्पीसीज के कैटेगराइजेशन को याद रखना बहुत जरूरी है। इनका जो नेम है वो क्लाउडेड कहाँ से आया, क्योंकि आप देखोगे इनका जो फर होता है, कोट होता है, उस पर इस तरह के क्लाउड्स बने होते हैं, ठीक है, बीच में डार्क होंगे, देन थोड़ा सा एक डिफरेंट कलर होता है, देन उसके चारों तरफ जो है एक बना रहता है क्लाउडेड सा स्ट्रक्चर जो है बना रहता है, एक क्लिप्स आप कह सकते हो, है ना, अ, जो बेसिकली उसके एजेस ब्लैक होते हैं, इनसाइड डार्क होता है, बट फिर बैकग्राउंड में एक अल-, अलग कलर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप देखोगे तो इनका बेसिकली जो भी, अ, फिलाइन है, यानी कि जो कैट के फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनमें इनके लॉन्गेस्ट जो केनाइन टीथ होते हैं। This is one of the interesting fact जो आप याद रखिएगा। इसके अलावा ये ना एक्चुअली कहीं भी चले जाते हैं, अ, चाहे कोई दूसरा जो है कैट के फैमिली से बिलोंग करने वाला, अ, वहाँ पे इनको क्यों ना मिल जाए, क्योंकि ये ना बेसिकली बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं इफेक्टिव होते हैं ट्री पर चढ़ जाने में, उल्टा लटक जाने में, जब ट्री से उतरते हैं तो सर पहले उतार लेंगे, तो उस तरह की चीज़ें। तो दे हैव दैट मतलब फियरलेस टाइप का एटीट्यूड कि हम कहीं भी जा सकते हैं, बिकॉज ट्री क्लाइंबिंग वगैरह में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है। और फिर इनके नाइन तो सबसे ज़्यादा भाई हैं ही स्ट्रॉन्ग, खतरनाक।
ओके, अगर हम हैबिटेट की बात करें, ठीक है, इन वेजिटेशन के टर्म्स में, तो जो आपका ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है ये वहाँ पे जनरली आपको मिलते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम ये अपना वहीं स्पेंड करते हैं। बट आपको जो ड्राई ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, जो आपके मैंग्रोव स्वैम्प्स हैं, वहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएंगे। और हिमालयाज पे जो रिलेटिवली हाई बेसिकली आपके एल्टीट्यूड्स होते हैं वहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब एक डिस्ट्रीब्यूशन को डिटेल में देखते हैं जो मैंने आपको तब बताया था। देखो जो आपका साउथ ईस्ट एशिया है और जो हिमालयाज है, कहाँ कहाँ पर, southern China, southern China, Bhutan, Nepal, north east India, Burma, Thailand, Vietnam, Malaysia, Cambodia, Laos and Bangladesh, यहाँ पे देखने को मिलते हैं। माना जाता है कि ताइवान और चाइना में ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है, बेसिकली। इसके अलावा अगर हम भारत की बात करें तो भारत में सिक्किम, नॉर्थ ईस्टर्न जो हमारा वेस्ट बंगाल है, ठीक है, इसके अलावा मेघालय का सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश में देखने के लिए मिल जाएंगे। मेघालय में इनको स्टेट एनिमल जो है डिक्लेयर किया हुआ है। तो again this is important fact. Threats की बात करें तो माना जा रहा है जो हैबिटेट लॉस हो रहे हैं, पोचिंग जो हो रहा है, ये वन ऑफ द रीजन है इनकी पॉपुलेशन के डिक्लाइन होने का। एंड थर्ड जो आपको पता होना चाहिए इनका आईयूसीएन का स्टेटस, तो जो आईयूसीएन के रेड लिस्ट है उसमें वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर जो है इनको कैटेगराइज किया गया है, ठीक है, इसको जो है आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हमारा आज का डिस्कशन खत्म होता है। जाने से पहले फिर से याद दिला दूं, this is the best time, trust me, ये जो इंस्टीट्यूशन है ये टीम वर्क पर, क्वालिटी वर्क पर और अपनी स्टूडेंट्स का साथ देने पर बिलीव करता है। दिस इज आवर मोटो और कह सकते हैं ये हमारा ध्येय है कि हमारे स्टूडेंट्स ही हमारा सब कुछ है, राइट। तो आपके लिए ये जो हमारा आज़ादी का अमृत महोत्सव वाला एक टाइम चल रहा है, ये बहुत अच्छा ऑफर है इस टाइम पे कोर्स को ज्वाइन करने का। फीस फिर बाद में बढ़ जाएगी, आप पछताओगे कि यार उस टाइम पे ज्वाइन कर लिया होता। ज्वाइन करना ही है, प्रोग्राम आपको कोई ना कोई ज्वाइन करना ज़्यादा बेहतर है आपकी प्रिपरेशन के लिए, तो वाई नॉट टुडे, राइट। कल करे सो आज करो और आज करे सो अभी, तो अभी कर लीजिए। ऑप्शनल्स मिल रहे हैं, अगर अलग से कोर्स लेना चाहते हैं, P2I अलग से करना चाहते हैं वो भी अवेलेबल है। ऑप्शनल और P2I का कॉम्बो ऑफर लेना चाहते हैं that is also available. P2I और स्टेट पीसीएस के जो एग्जाम्स हैं उनका कॉम्बो ऑफर लेना चाहते हैं दैट इज ऑल्सो अवेलेबल। और ये बहुत अच्छी शुरुआत है। इवन एनसीईआरटी के कोर्स भी आप लेना चाहते हो, इतने ज़बरदस्त डिस्काउंट पे मिल रहा है यार, इतनी कम फीस पे एनसीईआरटी का कोर्स मिल रहा है ना, मतलब हार्ड टू बिलीव, ठीक है। अभी रिसेंटली मेरे कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने एनसीईआरटी का भी कोर्स लिया है एंड एक्चुअली मैं उनके साथ कांटेक्ट में थी एंड उनकी क्लासेस बड़ी अच्छी चल रही हैं। तो आप P2I का जो है कोर्स लीजिए and try to have a combo batch, right? P2I and optional का choose one of your optional. सबसे अच्छी बात है P2I की पूरी क्लासेस करोगे, ऑप्शनल की पूरी क्लासेस करोगे, दोनों ही चीज़ों में टेस्ट सीरीज साथ में आएगी। प्रीलिम्स की भी टेस्ट सीरीज, मेंस की भी P2I में, ऑप्शनल में मेंस की test series and mains residential programme तो है ही। अगर P2I में एडमिशन लेते हो और मेंस में लिखने का मौका मिलता है प्रीलिम्स क्रैक करके, तो पूरी जिम्मेदारी without any, without any additional cost हमारी होगी। तो यस, अगर आप इस बैच से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं, क्योंकि एडमिशन लेने से पहले आपको अपने सवालों के जवाब जरूर जानने चाहिए। मैं हमेशा कहती हूँ ask as many as question you can ask और you want to ask, right? तो यूपीएससी विद प्राची पर आप पूछ सकते हैं और प्लीज़ सोचिएगा इस बारे में, है ना, ये आपके बहुत जो है हित में रहेगा। ठीक है, फिर मिलते हैं एक नई क्लास में, तब तक के लिए ध्यान रखिएगा, वेबसाइट एंड एप्लीकेशन को एक्सप्लोर कीजिए, StudyIQ की प्लेलिस्ट को एक्सप्लोर कीजिए, जो भी पढ़ना चाहते हैं पढ़िए। सैटरडे संडे पढ़ाई करनी है, ठीक है, अपना ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा। Thank you so much everyone, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।